सरकार को भी शर्म आनी चाहिए कि अब साढ़े सात साल का पटाक्षेप कीजिए। रे बाप, महाभारत युद्ध 18 दिन में खत्म हो गया और ये BSSC इंटरस्तरीय परीक्षा साढ़े सात साल चल गया। ये तो ईरान इराक के युद्ध से भी ज़्यादा लंबाई खिंच गया है। तो ऐसी परिस्थिति में मैं स्पष्ट रूप से आयोग के अध्यक्ष और सचिव महोदय से और माननीय मुख्यमंत्री से यह कहना चाहूँगा और ये कह रहा हूँ और चिल्ला चिल्ला के कह रहा हूँ कि आप जो कितना लड़के काउंसलिंग कराए, आप मेरिट लिस्ट जारी कर दीजिए। जितना सीट बच गया है उसके लिए दूसरा लिस्ट जारी कीजिए। अगर दूसरा लिस्ट में नहीं भरता है तो तीसरा लिस्ट जारी कीजिए। जब तक तेरह हजार एक सौ बीस लड़कों की चयन चयन नहीं हो जाती है तब तक आप लिस्ट जारी कीजिए। यह आपकी नैतिक जिम्मेवारी है, क्योंकि गलती आपकी है, आपको इसको स्वीकार करना पड़ेगा।
नमस्कार, आप देख रहे हैं The India Top, मैं हूं आदेश पुरी। साढ़े सात सालों से चल रही BSSC प्रथम इंटर स्तरीय की परीक्षा, आपको बताएं कि काउंसलिंग हो चुका है और जो सूचनाएं मिल रही है कि स्क्रूटनी का कार्य भी सात जनवरी तक पूरा कर लिया गया है। ऐसे में सबसे बड़ा प्रश्न आता है कि दूसरी सूची जारी किया जाए और Waiting List जारी किया जाए। रहमान सर हमारे साथ, इनसे ही जानेंगे। सर, क्या लगता है कि सर पहला जो काउंसलिंग हुआ उसमें तेरह हज़ार एक सौ बीस पदों के लिए उतने छात्रों का चयन हो गया होगा?
ना, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, एकदम आप एकदम जायज मांग है बच्चों का। एक तो
सर, तो दूसरा लिस्ट तो जारी होना चाहिए सर।
बिल्कुल, आप तेरह हज़ार एक सौ बीस सीट है और चौदह हज़ार कुछ बच्चों के लिए थे। उसमें से मैं आपको बता दूं कि पहला दिन से ही दस दस परसेंट लड़के गायब रह रहे हैं।
हम्म।
तो निश्चित रूप से वैसी परिस्थिति में सीट खाली होना, वो तो ब्रह्मा विष्णु महेश भी आके बोलेंगे, कहेंगे कि तेरह हज़ार एक सौ बीस हो गया हो गया तो मानने की बात नहीं है। इसलिए और स्क्रूटिंग भी हो गई, आप बिल्कुल आपने सही कहा, क्योंकि जो सूत्रों से पता चला है कि स्क्रूटनी उसकी हो गई है। तो अब आयोग को चाहिए कि अब काहे के लिए छिछली दर करवा रहा है, क्यों अब बार बार छिछली दर करवा के इनकलाब जिंदाबाद करवा रहा है, छात्रों के साथ अहित कर रहा है, कितना छात्र को, को बर्बाद कर रहा है। इसलिए आयोग को भी शर्म आनी चाहिए और सरकार को भी शर्म आनी चाहिए कि अब साढ़े सात साल का पटाक्षेप कीजिए। रे बाप, महाभारत युद्ध 18 दिन में खत्म हो गया और ये BSSC इंटरस्तरीय परीक्षा साढ़े सात साल चल गया। ये तो ईरान इराक के युद्ध से भी ज़्यादा लंबाई खिंच गया है। तो ऐसी परिस्थिति में मैं स्पष्ट रूप से आयोग के अध्यक्ष और सचिव महोदय से और माननीय मुख्यमंत्री से यह कहना चाहूँगा और ये कह रहा हूँ और चिल्ला चिल्ला के कह रहा हूँ कि आप जो कितना लड़के काउंसलिंग कराए, आप मेरिट लिस्ट जारी कर दीजिए। जितना सीट बच गया है उसके लिए दूसरा लिस्ट जारी कीजिए। अगर दूसरा लिस्ट में नहीं भरता है तो तीसरा लिस्ट जारी कीजिए। जब तक तेरह हजार एक सौ बीस लड़कों की चयन चयन नहीं हो जाती है तब तक आप लिस्ट जारी कीजिए। यह आपकी नैतिक जिम्मेवारी है, क्योंकि गलती आपकी है, आपको इसको स्वीकार करना पड़ेगा। दूसरी सबसे बड़ी बात कि एनसीएल आप दो, 2014 का मानना है, मांग रहे हैं, ये क्या गुंडागर्दी है? यानी सरकार के मानदंड को आप नहीं जानते हैं, सरकार के गजट को आप नहीं जानते हैं। 2014 में बहुत सारे ओबीसी आपको ईबीसी में चले आए, बहुत सारे जनरल जो है ओबीसी में चले आए, बहुत सारे ओबीसी को आप देखिएगा तो आपको एसटी में चले आए। तो ये, ये इसका मतलब कि सरकार का गजट भी आप नहीं मान रहे हैं, या आप मान नहीं रहे हैं, या इग्नोर कर रहे हैं, या आपको आता नहीं है। स्पष्ट रूप से मैं कह रहा हूं कि एनसीएल लेटेस्ट होना चाहिए और जब तक 13,120 सीट फुल नहीं हो जाता है तब तक आप लिस्ट पर लिस्ट निकालिए। साढ़े सात साल लगा सकते हैं, तो अगर सातों लिस्ट निकालना पड़े तो आप निकालिए, अन्यथा इसका अंजाम बुरा होगा।
सर एक और चीज़ है कि मुझे जो जानकारी है कि लगभग आठ से नौ सौ दरोगा में, चौबीस सौ छियालीस दरोगा में पास कैंडिडेट जो हैं वो काउंसलिंग कराए हैं अपना इस परीक्षा में, क्योंकि दरोगा पर स्टे लग गया था उस समय। तो जब उनकी ज्वाइनिंग हो जाएगी, इधर काउंसलिंग भी करा चुके हैं, तो ऐसे में वो सीटें खाली रह जाएंगी, तो Waiting List भी जरूरी है निकालना।
निश्चित Waiting List केवल इसका नहीं, Waiting List हर परीक्षा का निकालना जरूरी है, जिसकी आवाज़ हम आप सब उठाते रहे हैं। तो निश्चित रूप से छः सा-, छः सौ अठहत्तर ऐसे द-, सब इंस्पेक्टर हैं जो चौबीस सौ छियालीस में चयनित हुए हैं, वे ऑलरेडी काउंसलिंग कराए हैं। निश्चित रूप से डर सबको लगता है, इसलिए काउंसलिंग लोग करा लेता है। तो ये, ये तो तय है कि अब ब्रह्मा विष्णु महेश भी चौबीस सौ छियालीस बच्चे में जो चयनित हुए हैं उनको कोई छांटने वाला नहीं है। ये ट्रेनिंग में जाएंगे ही। ट्रेनिंग में चूंकि बहुत लोगों को हो गया है, डीएसपी लोग संक्रमित हो गए हैं, इसलिए इनका अभी रुकावट जो लेट लगा है चौबीस सौ छियालीस वाले दरोगा का, वो लेट लगने का एकमात्र कारण कोरोना है, ना कि किसी भी तरह का कोर्ट का आदेश। और टाइगर जंप और बेली जंप आप ले-, लेते रहिए, उनको दीजिए। उसकी डिमांड आपने भी की थी, मैंने भी की थी, दिलीप ने भी किया था, सबने किया था। टाइगर जंप और बेली जंप, बेली जंप वाले का परीक्षा लीजिएगा, आप जो आप फिजिकल लीजिएगा, फिजिकल के बाद आप जब उनको भेजना होगा भेजिएगा। लेकिन ये जब ये तो निश्चित रूप से कोरोना का जैसे ही प्रभाव कम होगा वैसे ये चौबीस सौ चार बच्चे आपको चयनित हुए हैं उनको ट्रेनिंग में भेजा जाएगा। तो छः सौ पचहत्तर बच्चे जो दरोगा हुए हैं वह स्वाभाविक है कि इंटर स्तरीय ज्वाइन नहीं करेंगे। इसलिए इस बात को ध्यान में रखा जाए कि छः सौ पचहत्तर लड़कों के दरोगा में ज्वाइन कर लेने के बाद वो सीट खाली होगा, तो उसके लिए अलग से ही क्यों ना हो Waiting List निकालना ही पड़ेगा आपको, Waiting List निकालना ही पड़ेगा। यह समय की मांग है, छात्रों की मांग है, और आपके किए गए करतूत का यह सबसे बड़ा एक अच्छा उदाहरण हो सकता है कि आप, आपने ऐसा किया और बच्चों के हित में कार्य किया।
तो मेरिट लिस्ट तो कब तक चांस है कि इसका आ जाएगा सर?
देखिए, मेरिट अभी तो बाबू आदमी को आदमी से डर लग रहा है, तो मेरिट लिस्ट अब स्क्रूटनिंग हो गया है तो मेरिट लिस्ट जारी करने में देर नहीं लगता है। ये आयोग के जिजीविषा और इच्छा शक्ति पर डिपेंड करता है। आयोग कभी भी जारी कर सकता है, लेकिन 21 तक तो कम से कम आप नहीं सोचिए तो ज़्यादा बढ़िया है, क्योंकि बच्चों में भी असंतोष होगी और 21 तक स्थिति थोड़ा भयावह है। पहले जो, जो दौर चला था कोरोना का, उससे तो दूस, दूसरा तीसरा चार पांच गुना अधिक तेजी से कोरोना फैल रहा है, तो वैसी परिस्थिति में थोड़ा लेट हो सकता है, लेकिन 21 जनवरी के बाद कभी भी ये मेरिट लिस्ट जारी करेंगे। मेरिट लिस्ट जारी करें, नहीं सीट फिल फुल होता है तो दूसरा सीट, दूसरा आप लिस्ट निकालिए, तीसरा मेरिट लिस्ट जारी कीजिए। और जो बच्चे दरोगा बन गए हैं वो ट्रेनिंग सेंटर में चले आते हैं, उनके लिए Waiting List की व्यवस्था जरूर कीजिए ताकि वे बच्चे जो बेरोजगार हैं उनको नौकरी मिल सके।
तो आपको बता दें कि BSSC इंटरस्तरीय परीक्षा पिछले साढ़े सात सालों से चल रही है, तेरह हज़ार एक सौ बीस सीट है और दूसरी जो Counselling List जो है उसको जारी करने के लिए दबाव बनाना छात्रों ने शुरू कर दिया। उनका साफ कहना है कि हमने इस परीक्षा में साढ़े सात साल लगाया और सीटें खाली रह जाएंगी और हमें मौका नहीं मिलेगा, ये सबसे बड़ा अन्याय होगा। अतः आयोग को जब तक सीटें पूरी नहीं होती हैं तब तक लिस्ट निकालना चाहिए। अगर कोई काउंसलिंग करा कर ज्वाइन नहीं करता है तो उसका Waiting List भी जारी करनी चाहिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा छात्रों का कल्याण हो सके। बहुत ऐसे छात्र हैं जिन्हों जिनके पास अब दूसरे परीक्षा में बैठने का उम्र खत्म हो चुका है। तो ऐसे में आयोग की ये जिम्मेवारी बनती है कि अगर इन छात्रों के जीवन का उन्होंने साढ़े सात साल लिया है तो कम से कम तेरह हज़ार एक सौ बीस पदों पर बहाली पूरी की पूरी होनी चाहिए। तो फिलहाल देखने वाली बात है कि क्या होता है। हम आशा करेंगे कि आयोग जो है छात्रों के हित में उनके भविष्य के लिए फैसले लेगा, कदम उठाएगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल The India Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।